Google please turn on MCB.
Got it, turning on the MCB.
Google please turn off MCB.
Got it, turning off the MCB.
दोस्तों देखा आपने कैसे हम गूगल की मदद से अपना वाईफाई MCB को ऑन और ऑफ करा सकते हैं। प्रॉपर तरीके से आपको इसका कनेक्शन समझाऊंगा, कैसे हम इसको ऐप के थ्रू गूगल के साथ कनेक्ट करते हैं, वो सारा प्रोसेस आपको डिटेल में समझाऊंगा। आप देखेंगे तो इस वाईफाई MCB को बनाया है CNC नाम की कंपनी ने और इसका मॉडल नंबर है वो आप इधर देख सकते हैं। ये 63 एम्पियर का MCB है। दोस्तों इस वाईफाई MCB का कनेक्शन करना बहुत आसान है। जैसे हम अपना नॉर्मल MCB में फेज और न्यूट्रल देते हैं एक साइड से और दूसरी साइड से फेज और न्यूट्रल आउट कर लेते हैं, एज it is हमें यहाँ कनेक्शन करना है। बस फ़र्क इसमें इतना है कि यहाँ पर एक वाईफाई मॉड्यूल लगाया गया, लेकिन MCB के अंदर हमको मैनुअली अपने हाथ से इसको ऑन और ऑफ करना होता है। एज it is अगर आप RCB देखेंगे तो वहाँ भी आपको अपने हाथ से ही ऑन और ऑफ करना होता है। हम RCBO breaker की बात करें, वहाँ भी हमको अपने हाथ से ही मैनुअली ऑन और ऑफ करना होगा। तो जो हमारा वाईफाई MCB है इसके अंदर हम प्रॉपर तरीके से फेज और न्यूट्रल कुछ इस तरीके से यहाँ कनेक्ट कर देंगे। न्यूट्रल हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे और फेज हम इस साइड पर कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि यहाँ आप देख सकते हैं इनपुट लिखा गया है, न्यूट्रल है, यहाँ न्यूट्रल कनेक्ट कर दिया है। दूसरी साइड में आप देखेंगे तो यहाँ आउटपुट लिखा हुआ है। तो यहाँ नॉर्मली मैं एक बल्ब का कनेक्शन कर देता हूँ। जो फेज वाला पॉइंट है यहाँ फेज लगा दिया और जो न्यूट्रल वाला पॉइंट है यहाँ मैं न्यूट्रल का कनेक्शन कर दूंगा कुछ इस तरीके से, जैसे आप देख सकते हैं। आप देखेंगे कि हमने अपना वाईफाई MCB का कनेक्शन अपने बल्ब के साथ में कर लिया है। मैं एक बार इसको आपको ऑन करके दिखाऊं तो मैनुअली इसको हम अपने हाथ से नॉर्मल MCB की तरह ऑन कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं। अगर आप इस MCB को अपने मोबाइल फ़ोन से ऑन और ऑफ करना चाहें, उस कंडीशन में आपको एक टूया स्मार्ट ऐप डाउनलोड करना होगा, जो इसका यूजर मैनुअल आता है MCB के साथ में, उसके ऊपर लिखा हुआ है। तो हम अपना प्ले स्टोर में जाकर के एक बार ये टूया स्मार्ट ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं। उसके बाद हम इसका प्रोसेस समझेंगे कि कैसे इसको कनेक्ट करना होता है हमें अपना डायरेक्टली गूगल के साथ में। अभी हमारा ऐप इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ी सी देर में हमारा ऐप इंस्टॉल हो जाएगा, तब तक हमें हम वेट करना होगा। आप देखेंगे कि हमारा ऐप इंस्टॉल हो गया है। इसको हम सिंपली ओपन कर लेंगे और एग्री करेंगे। यहाँ लॉगिन और साइनअप दो ऑप्शन है, तो पहले हमें साइनअप करना होगा क्योंकि हम फर्स्ट टाइम इसको यूज कर रहे हैं। ऊपर हमें कंट्री डालना है और नीचे ईमेल एड्रेस डाल करके एग्री पर क्लिक करके कंटिन्यू करना है। अभी हमें गेट वेरिफिकेशन कोड पर क्लिक करना होगा और हमारी ईमेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा, जिसको हम यहाँ सिंपली इंटर करके इसको लॉगिन कर लेंगे।
दोस्तों जैसे ही हम ईमेल आईडी का कोड डालेंगे तो यहाँ एक सेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ मैं वन टू थ्री Gaurav password को सेट कर देता हूँ और इसको डन कर लेता हूँ। अभी क्या होगा, जो हमारा MCB है इसका आप देखेंगे कि इंडिकेटर फास्ट ब्लिंक हो रहा है। अगर ये इंडिकेटर ब्लिंक नहीं हो तब आपको एक बार MCB को रीसेट करना होगा। रीसेट करने के लिए आप देखेंगे यहाँ एक छोटा सा आपको नॉब देखने को मिलेगा। मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाऊं तो इस नॉब को एक बार आपको नीचे कर देना है कुछ इस तरीके से और थोड़ी देर के लिए वेट कर लेना है और उसके बाद इस नॉब को ऊपर की तरफ कर देंगे तो ये MCB आपका रीसेट हो जाएगा। जैसे दोस्तों आप ऐप के अंदर साइन अप कर लेंगे, आपको ऐड डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा यहाँ कॉर्नर में भी और यहाँ भी। तो हम ऐड डिवाइस पर क्लिक कर लेते हैं। ये ऑटोमेटिकली इसका जो वाईफाई सिग्नल जनरेट कर रहा है उसके हिसाब से इसने सर्च कर लिया है। तो यहाँ ऐड बटन पर हम क्लिक कर देंगे। आप देखेंगे कि MCB स्मार्ट नाम से आ गया है। यहाँ हम अपने वाईफाई का पासवर्ड डाल लेंगे। जो हमारी वाईफाई का पासवर्ड है वो भी हमने Tech Gaurav रखा हुआ है, तो उसका हम पासवर्ड डाल करके इसको नेक्स्ट कर लेते हैं। यहाँ हमारा MCB स्मार्ट सेट हो गया है, इसको डन कर लेंगे। आप देख पाएंगे कि हमारा MCB यहाँ पर ऑन हो गया है। ये MCB पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो इसका होम पेज खुल जाएगा। थोड़ा सा प्रोसेसिंग में टाइम लग रहा है। आप देख पाएंगे कि यहाँ जो हमारा MCB को इनपुट वोल्टेज दिया गया है 243.6 वोल्ट है। यहाँ पर एक स्विच का ऑप्शन है। जैसे ही आप इसको दबाएंगे तो आप देखेंगे कि हमारा वाईफाई MCB मोबाइल के थ्रू कनेक्ट हो गया है और यहीं से इसको हम ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं। अगर आप इस MCB को नाम चेंज करना चाहें तब आप यहाँ से नाम भी चेंज कर सकते हैं इसका। जैसे अभी के केस में मैंने MCB रखा हुआ है तो आप चाहें तो MCB रख सकते हैं, चाहें तो आप नाम चेंज कर सकते हैं। इसको मोबाइल के थ्रू अगर गूगल से कनेक्ट करना है तो गूगल असिस्टेंट और गूगल होम आपको डाउनलोड करना होगा, जो मैंने यहाँ डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो मैं ऐप को ओपन करके गूगल असिस्टेंट पर क्लिक कर दूंगा, लिंक्ड विद गूगल असिस्टेंट पर क्लिक करूंगा तो यहाँ से गेट स्टार्टेड और ओके प्रेस करेंगे। अब जो हमारा गूगल होम एप्लीकेशन है यहाँ आएंगे और गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ निकनेम में भी हम MCB रख देते हैं और कंटिन्यू कर देते हैं। दोस्तों हमारा कंप्लीट सेटअप हो गया है। अब मैं आपको एक बार इसके अंदर दिखाऊं तो गूगल होम एप्लीकेशन है, यहाँ आप जा कर के देखेंगे कि हमारा MCB शो करेगा जो हमने यहाँ कनेक्ट करके रखा हुआ है। सिंपली इसको यहाँ से हम ऑन एंड ऑफ भी कर सकते हैं। अभी हमारा MCB हमने मैनुअली ऑफ किया था, यहाँ प्रेस करके अगर हम इसको वॉइस कमांड से ऑन करना चाहते हैं तब आपको सिंपली असिस्टेंट को ओपन करना होगा। Okay Google,
That's Me, how can I help?
Google please on MCB.
Okay, turning on the MCB.
आपने देखा कि गूगल की मदद से हमने अपना MCB को ऑन किया है। अगर हम अपना गूगल की मदद से इस MCB को ऑफ करना चाहते हैं तब हमें अपना गूगल को कमांड देना होगा, please turn off MCB।
Got it, turning off the MCB.
आपने देखा कि गूगल की मदद से ही हमने इसको ऑफ कर लिया है। अगर आप चाहें कि टर्न ऑन बल्ब, तब उस कंडीशन में जो हमने MCB नाम दिया है इसको हमें बल्ब नाम देना होगा। अपना ऐप के अंदर जाकर के जो आप देखेंगे ये ऐप का हमारा होम पेज है। अपना MCB पर क्लिक करेंगे, इधर हमारा स्टेटस आ जाएगा। यहाँ से हम इसको रीनेम कर सकते हैं। MCB की जगह पर अगर हम बल्ब कर देंगे तब उस कंडीशन में हम बल्ब बोल करके भी इसको ऑन करा सकते हैं। सेव कर देंगे, ये हमारा नाम सेव हो गया है। अब हम बोलेंगे टर्न ऑन बल्ब, तब हमारा MCB ऑन हो जाएगा। Google please turn on bulb.
Alright, turning the bulb on.
आपने देखा कि हमारा बल्ब बोलने पर भी MCB ऑन हो गया, क्योंकि हमने जो MCB नाम था उसको रीनेम कर दिया है बल्ब से। Google please turn off bulb.
Okay, turning the bulb off.
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए। जल्दी ही मिलूंगा एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।